दोस्तों, आपके फेवरेट शो thapki में आगे क्या नजर आ रहा है, क्या देख रहे हैं हम एपिसोड में, चलिए बात करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, एपिसोड में हम देखते हैं वीना देवी thapki से कहती हैं, तुम ऐसी ही रहना, कभी मत बदलना, तुम जैसे कम है इस दुनिया में, सच्चे और साफ। वहीं दोस्तों आगे वीना देवी कहती हैं, एक दिन बाद संगीत की रस्म है, तब तक तुम आराम करो, हम कुछ जड़ी बूटियां भेजेंगे, उनको गर्म पानी में घोलकर उनसे गले को साफ करती रहना, आराम मिलेगा। आगे दोस्तों प्रियंका यानी कि thapki की होने वाली जेठानी thapki की मामी से कहती है, मुझे thapki का भी सच पता है और आप दोनों का भी। दरअसल thapki जिसको अपने अटकने का सच बताती है दोस्तों, वो वीना देवी नहीं बल्कि प्रियंका होती है। आगे दोस्तों प्रियंका मामी जी को ढेर सारे पैसे देती है और कहती है, thapki की इस बात को राज ही रखना। फिर दोस्तों हम देखते हैं thapki अपने अटकने का सच अपने होने वाली सासू माँ और अरमान को बताना चाहती है, पर मामी जी कहती हैं, मैंने उनसे बात की है और उन्हें तुमसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उल्टा वो तो तुम्हारी तारीफ कर रही थी और अरमान को भी सब सच पता है। आगे दोस्तों thapki संगीत की रस्म के लिए लहंगा पसंद करने लग जाती है और फिर एक बार पूरब के साथ आमना सामना हो जाता है। दोनों का हम एक रोमांटिक सीन देखते हैं दोस्तों वहां पर। फिर हम देखते हैं दोस्तों पूरब जो लहंगा हंसिका के लिए पसंद करता है वो हंसिका को पसंद नहीं आता है और फिर वो thapki ट्राई करने ले जाती है। आगे दोस्तों thapki के चेंजिंग रूम में पूरब आता है और कहता है, पता था मुझे तुम मेरी पसंद इग्नोर नहीं कर सकती, और फिर वो thapki को देखकर चौंक जाता है। आगे हम इन दोनों की नोकझोंक देखते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों हंसिका पूरब को कहती है, लंच पर चलते हैं। फिर दोस्तों हम देखते हैं हंसिका वीना देवी को जलाने के लिए पूरब को खाने का निवाला खिलाती है। वीना देवी को बहुत गुस्सा आता है पर वो कुछ नहीं कर पाती हैं। आगे दोस्तों वीना देवी खाने के टेबल से उठ जाती हैं और हंसिका गुस्से में कहती है, मैं बार बार इनके टॉन्ट्स नहीं सुन सकती, एक बार में बोल दीजिए ना क्या प्रॉब्लम है मुझसे। आगे दोस्तों पूरब वीना देवी से चांस मांगता है हंसिका के लिए और हंसिका कहती है, आंटी आपने मेरा गाना बिना सुने ही मुझे रिजेक्ट कर दिया था और अभी भी मैं बहू बनी भी नहीं और उसके पहले ही। आगे दोस्तों वीना देवी कहती हैं, तजुर्बा भी कोई चीज़ होती है, और हंसिका कहती है और टैलेंट भी। कल संगीत में सबके सामने गाकर मैं ये साबित कर दूंगी कि मैं आपकी कंपनी का नया चेहरा बनने के लायक हूँ और आपकी बहू बनने की भी। आपका नाम आगे ले जाकर मैं रोशन ही करूंगी, don't worry. आगे दोस्तों पूरब thapki को सॉरी कहता है पर thapki दो चार बातें सुना देती है पूरब। दोस्तों एपिसोड खत्म हो जाता है। सवाल ये है, thapki क्या संगीत में बिना अटके गा पाएगी या हंसिका बाजी मार जाएगी? आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.